नमस्कर बाबाराश्टिनूज में आपका स्वागत अब चलते हैं खबरों की ओर दस बरसों बात पत्ती पत्नी का मिलन दस साल बात पत्ती भीकारी के रूप में सर्ग पर मिला पत्ती के गले मिलकर खुब रोई पत्नी जिसने भी ये मंज़र देखा उसकी आखों से आशु निकल आये उत्ता परदस के बलिये जल्पत में दिल को छूने वाला ये वाक्या सामने आया एक महिला का बीमार पत्ती कई साल पहले न पता हो गया था सनी बार को जीला महिला चीके साले कपा सड़ की नरे बैठा मिला उनकी मांसिक हालत ठीक नहीं थी इस बीच पत्नी रास्ते से गुज़र रही थी उसने दस साल पहले बीचरे पत्ती को पहली नजर में पच्चाल लिया उसके बाद पत्ती के गले मिलकर खूब रोई जिसने भी ये मंजर देखा उसकी आँखों से आँसु निकलाए जीले के सहर कोत्वाली चत में ग्राम देवकली निवासी मोती बर्मा की सादी चानकी देवी से कई साल पहले हुई थी दोनों के तीन बेटे हैं जानकी ने पताए कि सादी की कुछ साल पाद पती मोती चंद के मास्त सीख इस्तिती बिगड़ना लगी इलाज कराने के लिए उसने पती मोती चंद को अपने पिता के सांथ नेपाल भेजा था इस दोरान अच्छानक से मोती चन नुहां से गाइब हो गया उसके पितान मोती चन को खोजने की बहुत कोसिस थी लेकिन वेद नहीं मिला इसके बाग जानके देवी कुद अपने भाई के सांथ ने पाल गई लेकिन वहाँ भी कुछ है पता नहीं चला इसके बावजूद जानके ने हाठ नहीं माना वह पती को खोजने के लिए दरदर की ठोकरे खाती रही मरी सिदारों के सहियोक से भी मोती चन की काफी खोज बिन की लेकिन सालों बाग भी उसका कोई सुराग नहीं मिला जानकी दिवी ने बताए कि सालों तक उसमें दूर दूर तक पती की खोजबीन की इसके लिए उसने तांत्रिक और बाबाओं का भी सहरा लिया लेकि कुछ पता नहीं चला पत्नी का कहना है कि जब भी घर से बाहर निकलती थी तो अपने पास पती मोती चंद का फोटो लेकर जाती थी लोगों से पूछा भी करती थी जानकी ने बताये कि राते में जितने भी बिछिद्ध ब्यक्ती को देखती थी तो उसके चेहरे को गौर्ज देखकर मिलान करती थी यह नहीं उसने परसासों को भी पत्र लिग कि पति की खोजबीन में सहयोब करने की माँग की थी जानकी ने रोती हुए बताई कि आज वो अपने बेटे का इलाज कराने के लिए जिला अस्पताल जा रही थी तभी रास्ते में जक्मी और पटे पुराने कपडे पहने बढ़ी दाड़ी वाले एक बेक्ती पर उसकी नजर आई उसने अपने पती मोती चंद को पहचाल लिया और रोती बिलगते उनसे लिपट गई जानकी कभी पती की गले लगती तो कभी दुलाती तो कभी इस वर को याद कर उनकी सुक्रिया अदा करती इस द्रिस को देखकर आसपास के मुझूद लोगों की आखों में आशु भराए दस बरसों के बाद पती पतनी का मिलन हर किसी के दिल को चुकिया